Hello dear friends, welcome to Padhai Se Dosti YouTube channel. आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग देखने वाले हैं ICAR, that is Indian Council of Agriculture Research, उनके द्वारा Indian Agriculture Research Institute, ये एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट चलाई जाती है। तो ये जो IARI है, इनके बहुत सारे लगभग 64 अलग अलग रिसर्च इंस्टीट्यूट है all over the India, but इनका जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में, पूसा नई दिल्ली। ओके, तो ये जो पर्टिकुलर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, तो इन्होंने ये नोटिफिकेशन निकाला है regarding the technician job. Okay, तो देखते हैं ये पर्टिकुलर नोटिफिकेशन के बारे में। आप यहाँ पे देख सकते हो 18 दिसंबर 2021 को ये नोटिफिकेशन आया है। Competitive examination for recruitment to technician post at ICAR headquarters and its research institutes. Okay, so ये इस तरीके का ये नोटिफिकेशन आप देख सकते हो दोस्तों। ICAR के बारे में यहाँ पे दिया गया है, सॉरी IARI के बारे में। Indian Agricultural Research Institute will conduct competitive exam for recruitment of the post of technician under direct recruitment in pay level 3 7 CPC pay matrix. Okay, तो 7 CPC पे मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग ये सैलरी होने वाली है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात इस पर्टिकुलर नोटिफिकेशन की यही है कि यहाँ पे केवल एक सिंगल ऑनलाइन टेस्ट होगी और उसके बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। No interview, no mains exam, direct selection will be there based on a single competitive online entrance test. Okay, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स आप देख सकते हो। 18 दिसंबर को नोटिफिकेशन आया है, 10 जनवरी तक आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। Last date and time for making online payment is also same, that is 10th of January 2022। Okay, date of online objective type exam, तो 25 जनवरी से लेके 5 फरवरी तक, मतलब ये जो 10-11 दिनों का समय है, इसमें अलग अलग स्लॉट में अलग अलग शिफ्ट में ये एग्जाम होने वाली है। ओके, तो वैकेंसीज के बारे में इस एनेक्सचर में आप देख सकते हो दोस्तों। अनरिजर्व के लिए टोटल 286 है, EWS candidate के लिए 61, SC के लिए 93, ST के लिए 68 और OBC non criminal के लिए 133, एक सर्विसमैन के लिए 8, reservation for person with benchmark disability, तो 6 पोस्ट है दिव्यांगजनों के लिए। ओके, तो इस तरीके से ये सब चीज़ें यहाँ पे दी गई है। टोटल 641 पोस्ट है टेक्नीशियन के लिए। ओके, तो आप यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख सकते हो। यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में दिया गया है। अगर आपने 10वीं पास की है किसी भी रीजनल बोर्ड से, आपके पास 10वीं का वैलिड सर्टिफिकेट है, तो आप ये एग्ज़ाम दे सकते हो। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, मास्टर डिग्री की है, PhD की है, तो भी आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। अपर एलिजिबिलिटी का कोई यहाँ पे क्राइटेरिया नहीं है। तो यहाँ पे अंदाजित मार्क आप फॉर्म फिल करते वक्त मत भरना, जो भी एक्यूरेट आपके मार्क्स है वही आपको फिल करने हैं। ओके, सो ये आपको चीज़ ध्यान में रखनी है, क्योंकि क्या है कि यहाँ पे जब आप एग्ज़ाम दोगे और दो कैंडिडेट के मार्क्स सेम आएंगे तो उसके बाद जिस कैंडिडेट के 10वीं के मार्क ज़्यादा होंगे उस कैंडिडेट को चुन लिया जाएगा। ओके, तो ये बात आपको याद रखनी है। जो भी कैंडिडेट सर्विंग है अभी फ़िलहाल किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में या कोई ऑटोनॉमस गवर्नमेंट बॉडी है उसमें, तो आपको NOC चाहिए होगा। ओके, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपके एम्प्लॉयर की तरफ से। ओके, तो एग्जामिनेशन सिटीज़ कौन कौन से एग्ज़ाम में कौन कौन से सिटीज़ में ये एग्ज़ाम होने वाली है। ओके, सो उसके बारे में यहाँ पे एनेक्सचर 2 में दिया गया है, वो भी हम देखेंगे कौन सा है दोस्तों। ओके, एज लिमिट के बारे में यहाँ पे आप देख सकते हो, minimum age limit is 18 years as on 10 January 2022। तो 10 जनवरी 2022 ये जो डेट है, इस डेट पे आपका एज क्वालिफिकेशन जो है वो माना जाएगा। ओके, तो मिनिमम एज होनी चाहिए 18, मैक्सिमम एज 30 होनी चाहिए। ओके, जो भी SC ST OBC candidate है उनको गवर्नमेंट रिजर्वेशन पॉलिसीज़ के अनुसार एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी। ओके, OBC के लिए 3 साल और जो बाकी SC ST candidate है उनके लिए 5 सालों की यहाँ पे सहूलियत मिल जाएगी। ओके, और जो भी बाकी के कैंडिडेट है दिव्यांगजन और PWD और अदर सर्विस एक सर्विस कोई स्पेशल कैटेगरी कैंडिडेट है तो उनके लिए जो भी गवर्नमेंट नॉर्म्स है उसके उस हिसाब से ये एज रिलैक्सेशन है। बाकी उसके रिलेटेड डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हो। SC ST candidate के लिए या नॉन क्रिमिनल के लिए कौन सा नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट चाहिए होगा। ओके, उसकी डेट क्या होनी चाहिए, कब तक वो वैलिड होना चाहिए, तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे दी है। ओके, EWS criteria क्या है, EWS candidate किसे क्या कहा जाता है, तो उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हो। तो ये आप एक बार पढ़ लेना आपकी कैटेगरी के हिसाब से। I am not going in depth in all the things because many of the candidate they know all this things. I am just highlighting the important points related to this particular notification. Okay, application fee के बारे में दोस्तों यहाँ पे दे रखा है, जो भी unreserved OBC non creamy layer and EWS candidate है, मेल कैंडिडेट, उनके लिए एग्जामिनेशन फी होने वाली 700 rupees plus registration fee 300 rupees, total 1000 rupees उनको पे करने हैं। और जो भी वुमेन है किसी भी कैटेगरी के हो, अनरिजर्व, OBC, EWS या SC ST या और कोई भी कैटेगरी की वुमेन है यहाँ पे, तो उनके लिए एग्जामिनेशन फ़ी कोई भी नहीं लगेगी, लेकिन रजिस्ट्रेशन फ़ी 300 रुपये लगने वाली है। So total fee they have to pay 300 rupees. और जो भी SC ST category के या पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी या एक सर्विसमैन जो भी मेल कैंडिडेट है, तो उनको भी जो एग्जाम फ़ी है वो 300 रुपीज़ यहाँ पे लगने वाली है। ओके, यहाँ पे आप नोट देख सकते हो, all female candidates belonging to schedule caste, schedule tribe, okay, Ex serviceman, person with benchmark disability are exempted from payment of examination fee, they only have to pay the registration fee, right. तो इसके बारे में यहाँ पे आप देख सकते हो। प्लान ऑफ एग्जामिनेशन उसके बारे में एनेक्सचर 3 में दिया गया है। सिंपल है दोस्तों, 100 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहेंगे, 4 आपको ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको जो सही है वो चुनना है, और अगर आपने गलत ऑप्शन चूज कर लिया तो 1/4 निगेटिव मार्किंग होने वाली है, ये आपको ध्यान रखना है। Okay, so instruction for the document verification यहाँ पे दी गई है। ओके, यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में दिया गया है, 40% for unreserved, 30% for SC, OBC, non creamy layer, EWS and 25% for ST candidate. Okay, तो ये क्वालिफाइंग क्राइटेरिया होगा। Instruction for document verification, appointment of successful candidates will be subject to verification of original document relating to age, qualification, caste, character and antecedent verification followed by medical fitness certificate issued by appropriate medical authority. Okay, तो आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पे सादर करने अनिवार्य है, यही बताया है। उसके बाद है how to apply. Apply करने के लिए ये यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, एक लिंक दी गई है, तो इस लिंक पे आपको जाके ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करना है। Any mistake committed by the candidate shall be his or her sole responsibility. Okay, तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर दी गई है। फर्स्ट स्टेप में आपको रजिस्ट्रेशन करना है with filling your mobile number, mail ID and you have to create your own password, the same things as usual. Filling up application and submission of a fee, आपको एप्लीकेशन फिल करना है, आपके सारे एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल डाल के, और आपको एप्लीकेशन फ़ी सबमिट करनी है। उसके बाद आपका जो फोटो है, आपका जो सिग्नेचर है, ये चीज़ें आपको ऑनलाइन अपलोड करना है। ओके, और आपको प्रेफरेंस भी देना है, एग्ज़ाम सेंटर के लिए आपको प्रेफरेंस देना है। ओके, तो यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट सर्टिफिकेट के बारे में दिया गया है जो कि आपके पास होने चाहिए वाइल फिलिंग the form. जो भी फोटोग्राफ है, सिग्नेचर है, ओके, तो और जो सर्टिफिकेट आपको स्कैन करके अपलोड करने हैं, तो उसका साइज़ क्या होना चाहिए, उसके डायमेंशंस क्या होने चाहिए, उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है, regarding the photograph, regarding the signature. Okay, तो ये आप एक बार पढ़ लेना। ये कुछ जनरल गाइडलाइंस है, आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, तो आप इस पर्टिकुलर नंबर पे 10 AM to 6 PM Monday to Saturday call कर सकते हो regarding this particular exam. Application form कैसे भरना है, या कोई आपको दिक्कत आ रही है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप बेझिझक इस पर्टिकुलर नंबर पे सुबह 10 बजे से शाम को 6 बजे तक काम कॉल कर सकते हो, मंडे टू सैटरडे। ये आपको ध्यान रखना है। एग्ज़ाम अलग अलग शिफ्ट में होने वाली है, अलग अलग दिन होने वाली है। ओके, तो इसके वजह से नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस यहाँ पे होने वाला है। आप ये फॉर्मूला देख सकते हो, normalise score for each candidate, तो इस फॉर्मूले से कैलकुलेट किया जाने वाला है वो score. Okay, in case of tie breaking, मतलब अगर दो कैंडिडेट के सेम मार्क्स है तो किस तरीके से कैंडिडेट को चुना जाएगा। Candidate obtaining higher marks in matriculation और इक्विवेलेंट। अगर दो कैंडिडेट के सेम मार्क्स आते हैं ऑनलाइन टेस्ट में तो जिस कैंडिडेट के 10वीं के मार्क्स ज़्यादा होंगे उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा। अगर 10वीं के मार्क भी दोनों के सेम रहेंगे तो जो भी सीनियर है उसको पहला प्रेफरेंस मिलेगा। दोनों का एज भी सेम है तो in case of ages mention in section 2 are same, the merit list would be prepared in alphabetical order of first name of the candidate. तो जो भी अल्फाबेटिकल सीक्वेंस है उस हिसाब से फिर ये किया जाएगा। एग्जाम कंडक्ट करने के बाद 3 से 4 दिन में आपको जो आंसर की है वो ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगी। ओके, यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो ये अलग अलग इंस्टीट्यूशन से जो कि ICAR के द्वारा रन किए जाते, इंडिया के अलग अलग राज्यों में स्थित है। टोटल 64 ये अलग अलग इंस्टीट्यूशन है। ओके, और उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन में कौन कौन से कैटेगरी में किस तरीके से ये वैकेंसीज अवेलेबल है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। ओके, इन टोटल 64 इंस्टीट्यूशन में से कहीं भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है। ओके, और एग्जामिनेशन सेंटर कौन कौन से है उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। आंध्र प्रदेश के कौन से सिटीज़ है, अरुणाचल प्रदेश के कौन से, आसाम के कौन से, बिहार के कौन से, तो इस तरीके से आप ये चीज़ें देख सकते हो। ओके, सो ये अलग अलग एग्जाम सेंटर्स अलग अलग स्टेट के हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हो और अकॉर्डिंगली फिल कर सकते हो। सो ये पूरी लिस्ट यहाँ पे दे रखी है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों scheme and syllabus of examination for the post of technician. Okay, तो एग्जामिनेशन जो है वो उसका इसेंशियल क्वालिफिकेशन है मेट्रिकुलेशन, मतलब आपका कोई भी रीजनल बोर्ड से 10वीं पास होना चाहिए। स्कीम ऑफ एग्जाम 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क के लिए होंगे। जनरल नॉलेज के 25 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स के 25 क्वेश्चन, साइंस के 25 और social science, history, geography, polity, economics, इसके 25 क्वेश्चन होंगे। ओके, सो आपको जो टाइम मिलेगा 1.5 आवर का एग्जाम के लिए आपको टाइम मिलने वाला है, ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है दोस्तों। The question will be prepared bilingual, that is in Hindi and English. Okay, कोई भी इंटरव्यू यहाँ पे होने नहीं वाला है दोस्तों। The answer key will be placed on Indian Agriculture Research Institute website after the written examination. तो दोस्तों जब ये पर्टिकुलर एग्जाम हो जाएगी उसका 3-4 दिन में आंसर की आ जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे। अगर आपके कोई ऑब्जेक्शन है तो आपको विद इन 5 डेज ये ऑब्जेक्शन उनको मेल करने हैं विथ प्रॉपर प्रूफ। अगर वो प्रॉपर प्रूफ रहेंगे या सही रहेंगे तो डेफिनेटली वो कंसिडर किए जाएंगे। 5 दिन के बाद अगर आप कोई ऑब्जेक्शन रेज करते तो वो कोई भी सुना नहीं जाएगा। ये इस तरीके से ये नोटिफिकेशन में बताया है। सो जनरल नॉलेज में क्या पूछा जाएगा वो यहाँ पे दिया है, मैथमेटिक्स में क्या पूछा जाएगा उसके बारे में दे रखा है, चारों सब्जेक्ट के बारे में यहाँ पे दे रखा है। ओके, आपको इतने टॉपिक यहाँ से प्रिपेयर करने हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो format for SC ST certificate, जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट होता है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की पोस्ट है तो ये सेंटर के फॉर्मेट में होगा डेफिनेटली, तो एक बार ये देख लेना, इस फॉर्मेट में आपको बनवाना होगा। ओके, तो इस तरीके से ये अलग अलग एनेक्सचर यहाँ पे दे रखे। सो कैटेगरी वाइज जो भी स्टूडेंट जिस कैटेगरी में फॉल करते, so do check out these annexures. Okay, so this is all about this notification दोस्तों। अगर आप 10वीं पास की है और अगर आप गवर्नमेंट जॉब चाहते हो या कोई स्टेपिंग स्टोन चाहते हो किसी अन्य एग्जाम की तैयारी करने के लिए, तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। यहाँ पे जो बेस पे होगा वो होगा 21,700 के आसपास और सब अलाउंसेस वगैरह मिला के इन हैंड आपकी सैलरी होंगी किसी गुड मेट्रोपॉलिटन सिटी में 39,000 to 40,000 के आसपास। Okay, so if you are looking for government job then this is golden opportunity for you. This is all I want to share in this particular video session. So thank you friends for your attention. Have a great day. See you soon in our next video session.